Welcome to INEXT exam. आज है 29 अक्टूबर 2022 और 29 अक्टूबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 28 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आपने ये टर्म कई बार सुना होगा, एनिमेशन। आजकल आप वीडियो गेम्स देखते हैं, उसमें एनिमेशन का यूज होता है। आजकल बहुत सारे वीडियोस एनिमेटेड वीडियोस बनते हैं और भी अलग-अलग जगह पे एनिमेशन का यूज होता है। जनरली वीडियो गेम्स में सबसे ज़्यादा एनिमेशन का यूज होता है, एनिमेटेड वीडियोस में इसका यूज होता है, इवन एडवर्टाइजमेंट में भी एनिमेशन का यूज होता है। तो ये जो एनिमेशन है, एनिमेशन की कला का जश्न मनाने के लिए हर साल 28 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन दिवस मनाया जाता है। आप जब वीडियो गेम खेलते हो ना तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आता है, लेकिन आपको पता है उस इंटरेस्ट के पीछे कितने लोगों की मेहनत लगी होती है। उसके पीछे जो कलाकार हैं, जो एनिमेटेड काम करते हैं, उनकी मेहनत लगी होती है, जो टेक्नीशियन है उसकी मेहनत लगी होती है, जो साइंटिस्ट है उसकी मेहनत लगी होती है, बहुत सारे लोगों की मेहनत लगी होती है। तो इनकी मेहनत को सम्मान देने के लिए भी साल में एक बार 28 अक्टूबर को ये अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन दिवस मनाया जाता है। तो ये आपको याद रखना है। अच्छा, अक्टूबर में अभी तक जितने भी इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं सारे मैंने यहाँ पे बिल्कुल सीक्वेंस में लिखे हैं। आप वीडियो को पॉज करिए और इन इंपॉर्टेंट डेज को एक बार रिवाइज जरूर करिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे संयुक्त राष्ट्र की वायु परिवहन समिति के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया? तो अभी शेफाली जुनेजा को संयुक्त राष्ट्र की वायु परिवहन समिति के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं शेफाली जुनेजा और इन्हीं को संयुक्त राष्ट्र की वायु परिवहन समिति के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। अच्छा, कल ही मैंने आपको बताया है इंडियन बैंक्स एसोसिएशन के नए अध्यक्ष ए के गोयल चुने गए। अडानी एयरपोर्ट होल्डिंग्स के सीईओ के रूप में अरुण बंसल को नियुक्त किया गया। भारती दास ने नए लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला है। बीसीसीआई के छत्तीसवें अध्यक्ष के रूप में रोजर बिन्नी को चुना गया। पेटीएम पेमेंट बैंक ने दीपेंद्र सिंह राठौर को अंतरिम सीईओ नियुक्त किया है। अच्छा, किशोर कुमार पोलदासु को एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के नए एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया। अश्विनी कुमार को दिल्ली सरकार ने गृह सचिव के रूप में नियुक्त किया है और विनायक गोडसे को भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया। ये अभी रिसेंट अपॉइंटमेंट है, ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन की मेजबानी कौन करेगा? तो 2023 में होगा बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन, इसकी मेजबानी फिजी करेगा। तो इस क्वेश्चन का डे ऑप्शन सही है। फिजी ये 330 से अधिक द्वीपों का एक समूह है। फिजी क्या है? ये 330 से अधिक द्वीपों का एक समूह है। इसकी कैपिटल क्या है? सुवा। इसकी करेंसी क्या है? इसकी करेंसी फिजियन है और इंग्लिश है। यहाँ पे हिंदी भी बोली जाती है। अच्छा, फिजी के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? फ्रैंक बेनिमारामा। कौन है? फ्रैंक बेनिमारामा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पियरे सोलेजस का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो पियरे सोलेजस ये एक फ्रांसीसी पेंटर थे और अभी 102 साल की उम्र में इनका निधन हुआ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। याद रखना, पियरे सोलेजस ये एक फ्रांसीसी पेंटर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईपीएस अधिकारी उमेश मिश्रा किस राज्य के नए डीजीपी बने हैं? तो उमेश मिश्रा ये एक आईपीएस अधिकारी हैं और ये अभी राजस्थान के नए डीजीपी बने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। डीजीपी यानी कि डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, ये किसी भी राज्य में पुलिस का सबसे ऊंचा पद होता है। तो राजस्थान के नए डीजीपी बने हैं उमेश मिश्रा। अब राजस्थान तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अच्छा, अभी पांचवा दक्षिण एशियाई भूविज्ञान सम्मेलन जयपुर में हुआ है। Justice Pankaj Mithal Rajasthan high court के चालीसवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। अडानी ग्रेन्स ने दुनिया का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र राजस्थान में शुरू किया है। राजस्थान में 512 नई इंदिरा रसोइयों का शुभारंभ किया गया। अच्छा, राजस्थान सरकार ने मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना शुरू की। राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है, केवलादेव घना पक्षी विहार है और मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश का हार्ट्सफील्ड जैक्सन अटलांटा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दुनिया का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा बना है? तो ये जो हार्ट्सफील्ड जैक्सन अटलांटा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, ये अमेरिका का हवाई अड्डा है और ये दुनिया का सबसे बिजी एयरपोर्ट बना है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में यूके स्थित एक एविएशन एनालिटिक्स फर्म है OAG, इसी की एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग दुनिया का सबसे बिजी एयरपोर्ट है अमेरिका का Hartsfield Jackson Atlanta international airport. अच्छा, दुनिया के सबसे बिजी एयरपोर्ट की लिस्ट में अपनी न्यू दिल्ली का आईजीआई यानी कि इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दसवें नंबर पर पहुंच गया है। अच्छा, अमेरिका की बात है तो अमेरिका में महात्मा गांधी के जीवन पर समर्पित गांधी संग्रहालय खोला गया। अमेरिका में एक दशक के बाद पोलियो का एक मामला दर्ज किया गया। अमेरिका की सीनेट ने गन कंट्रोल विधेयक पारित किया है। आरती प्रभाकर को अमेरिका के राष्ट्रपति के विज्ञान सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया। अच्छा, अभी भारत, इजराइल, यूएई और यूएस ने एक नया आई टू you to समूह बनाया है। अमेरिका में निर्मित सुपर कंप्यूटर फ्रंटियर ने जापान के फुगाकू को पीछे छोड़ दिया है। अच्छा, इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन-कौन सी एक्सरसाइज होती है? कोप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास, जिसमें से टाइगर ट्रम्प अभी रिसेंटली हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एलोन मस्क ने कितने बिलियन डॉलर में ट्विटर का अधिग्रहण किया है? ट्विटर, इसका अधिग्रहण अब एलोन मस्क ने कर लिया है और आपको पता है इसका अधिग्रहण एलोन मस्क ने 44 बिलियन डॉलर में किया है। ध्यान रखना, ये बिलियन है, 44 बिलियन डॉलर में ट्विटर का अधिग्रहण एलोन मस्क ने किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आपको पता है ट्विटर की शुरुआत कब हुई थी? ट्विटर की स्थापना हुई थी 2006 में। इसका हेडक्वार्टर है सैन फ्रांसिस्को में और अभी तक इसके सीईओ थे पराग अग्रवाल। जैसे ही एलोन मस्क ने ट्विटर का अधिग्रहण किया, इन्होंने पराग अग्रवाल को ट्विटर के सीईओ के पद से हटा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किस राज्य में तराई हाथी रिजर्व को मंजूरी दी है? तो अभी केंद्र सरकार ने उत्तर प्रदेश में तराई हाथी रिजर्व को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है।
जैसे दिल्ली में एनसीआर है, उसी तरह से लखनऊ के आसपास एससीआर डेवलप होगा, यानी कि state capital region. Uttar Pradesh के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने पहली बार महिला पीएसी बटालियन के गठन की घोषणा की। उत्तर प्रदेश सरकार ने सोलर रूफ टॉप प्रोजेक्ट शुरू करने का निर्णय लिया। उत्तर प्रदेश को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 मिला है और उत्तर प्रदेश सरकार मातृभूमि योजना पोर्टल लॉन्च करेगी। उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के विदेश सचिव जेम्स क्लेवरली भारत पहुँचे हैं? तो ब्रिटेन के विदेश सचिव हैं जेम्स क्लेवरली, ये अभी भारत पहुँचे हैं। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब ब्रिटेन, तो आपको पता है ब्रिटेन के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं ऋषि सुनक। ब्रिटेन की कैपिटल क्या है? लंदन। और ब्रिटेन के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर हैं ऋषि सुनक। और ब्रिटेन के ये विदेश सचिव हैं जेम्स क्लेवरली, ये अभी इंडिया की यात्रा पर आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने किसानों के लिए पहला कृषि क्रेडिट पोर्टल लॉन्च किया? तो अभी उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने किसानों के लिए पहला कृषि क्रेडिट पोर्टल लॉन्च किया और इस पोर्टल का नाम क्या है? सफल। ये भारत का पहला ऑनलाइन कृषि क्रेडिट पोर्टल है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को। अच्छा, उड़ीसा सरकार ने अभी संविदा भर्ती को समाप्त कर दिया है। अश्विनी वैष्णव ने भुवनेश्वर में भारत के पहले एल्यूमिनियम फ्रेट रेक का उद्घाटन किया। उड़ीसा में हैंगिंग सोलर फेंसिंग लगाई गई है। भुवनेश्वर में कलिंगा स्टेडियम में फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप शुरू हुआ है और उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने फुटबॉल फॉर ऑल कार्यक्रम शुरू किया है। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बाईसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। उड़ीसा में चिल्का लेक है, ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में रसेकुलिया बीच है, गोल्डन बीच है। उड़ीसा के दो गाँव को यूनेस्को ने सुनामी रेडी डिक्लेयर किया था। वो दो गाँव कौन से हैं? न्योलिया शाही और वेंकट रायपुर। उड़ीसा में लिंगराज टेंपल है, जगन्नाथ टेंपल है और कोणार्क टेंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जे वाई ली किस कंपनी के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हैं? तो जे वाई ली ये अभी सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स के नए कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किए गए। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं जे वाई ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश की नौसेना के बीच सिम्बेक्स अभ्यास हुआ है? तो अभी अपने देश भारत और सिंगापुर की नौसेना के बीच सिम्बेक्स अभ्यास विशाखापट्टनम में हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब सिंगापुर, तो ये है मैप में सिंगापुर। सिंगापुर की कैपिटल क्या है? Singapore city. Singapore की करेंसी क्या है? Singaporean dollar. और सिंगापुर की प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? हलीमा याकूब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शौर्य दिवस कहाँ मनाया गया है? तो अभी लद्दाख में शौर्य दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। रक्षा मंत्रालय ने उन्नीस सौ सैंतालीस में बड़गांव हवाई अड्डे पर भारतीय सेना के लैंडिंग ऑपरेशन के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में ये शौर्य दिवस लद्दाख में मनाया है। अब लद्दाख, तो लद्दाख में मैं ही सुभाष अभियान शुरू किया गया। ये लद्दाख के लेह में शुरू किया गया है। अग्नि तत्व अभियान का पहला सेमिनार लेह में आयोजित किया गया। छब्बीसवीं सिंधु दर्शन यात्रा ये लेह में शुरू हुई है। और सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करने के लिए भारत के पहले सामुदायिक संग्रहालय का उद्घाटन लेह में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पालतू कुत्तों का पंजीकरण अनिवार्य किया है? तो अभी हरियाणा सरकार ने पालतू कुत्तों का रजिस्ट्रेशन अनिवार्य कर दिया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब हरियाणा, तो ये है मैप में हरियाणा। हरियाणा की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। हरियाणा की चीफ मिनिस्टर कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा के गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। अच्छा, अभी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय में हरियाणा सर्वश्रेष्ठ राज्य घोषित किया गया। पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2022 में हरियाणा टॉप पर रहा है। दुनिया का सबसे बड़ा सफारी पार्क हरियाणा विकसित करेगा। प्रधानमंत्री मोदी ने फरीदाबाद में अमृता अस्पताल का उद्घाटन किया। हरियाणा ने chief ministers equal education relief assistance and grant यानी कि चिराग योजना शुरू की। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने पुलिस के लिए स्मार्ट ए बीट प्रणाली शुरू की। अच्छा, हरियाणा में कालेश्वर नेशनल पार्क है, सुल्तानपुर नेशनल पार्क है। हरियाणा में खोली रेतन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बेर शिकारगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नाहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, चिलचिला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और खप्परवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने कोविड के खिलाफ पहला इनहेलेबल वैक्सीन लॉन्च किया है? इनहेलेबल यानी कि इस वैक्सीन को सांस के द्वारा लिया जा सकता है, तो ये चीन ने लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में नेत्रहीनों के लिए टी ट्वेंटी विश्व कप के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो अभी युवराज सिंह नेत्रहीनों के लिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के ब्रांड एम्बेसडर बने, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश मनोरंजन प्रायोजनों के लिए भांग के उपयोग को वैध करेगा, यानी कि लीगल करेगा? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.